हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आपका हमारी एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि pregnancy ka 7va mahina कैसा होता है, क्योंकि pregnancy के सातवें महीने से pregnancy की आखिरी तिमाही की शुरुआत हो जाती है। इस महीने तक आपके बेबी का काफ़ी विकास हो चुका होता है और आपको भी अपने बच्चे की मूवमेंट अच्छे से फील होना स्टार्ट हो जाती है। इस समय आपके बच्चे का दिन दूना रात चौगुना विकास हो रहा होता है। जैसे जैसे बच्चे का विकास होता है वैसे वैसे ही वो आपके पेट में ज़्यादा जगह घेरने लगता है और उससे आपको चलने, बैठने, कुछ भी काम करने में बड़ी परेशानी होने लगती है। लेकिन माँ बनने की ये खुशी आपकी अधिकतर परेशानियों को आपसे दूर ही रखती है। इसलिए चलिए हम बात करते हैं कि सातवें महीने में आपके बच्चे का विकास कितना हो चुका होता है। तो फ्रेंड्स, इस समय तक गर्भ में आपके बच्चे की सर से पैर तक लंबाई लगभग 15 इंच के आसपास हो जाती है और उसका जो वजन होता है वो 900 ग्राम से लेकर 1350 ग्राम तक हो सकता है। इसके अलावा अब बच्चे की मूवमेंट भी बढ़ सकती है। बच्चा अब अक्सर आपको लात मारने लगता है और आपकी आवाज़ पर रिएक्शन भी देने लगता है। इसलिए इस दौरान आपको उसकी मूवमेंट पर ध्यान देना है। अगर आपको लगे कि वो किसी दिन कम या फिर बिल्कुल भी मूवमेंट नहीं कर रहा है तो ऐसे में कभी-कभी होता है कि आपका जो बच्चा है वो सो रहा होता है, इसलिए हलचल कम होने पर आप कोई मीठी चीज़ खा लें जिससे बच्चे को तुरंत ऊर्जा मिलेगी और वो मूवमेंट करने लगेगा, या फिर आप गर्म पानी भी पी सकते हैं। अगर फिर भी वो मूवमेंट नहीं करता है तो आपको अपने डॉक्टर से तुरंत कंसल्ट करना चाहिए। इसके अलावा इस महीने के आखिर में बच्चा जन्म लेने की तैयारी में अपनी पोजीशन लेने लगता है। उसका सर नीचे और पैर ऊपर की तरफ हो जाते हैं। अगर उसने अभी तक ऐसा नहीं किया है तो आप घबराइए नहीं, अभी समय है कि वो अपनी पोजीशन चेंज कर सकता है और धीरे-धीरे वो अपनी पोजीशन में वापस आ जाएगा। और अब सातवें महीने की pregnancy में आप ज़्यादा जल्दी थकने लगती हैं। इस महीने भर में ही आपका वजन करीब डेढ़ से पौने दो किलो तक बढ़ जाता है। इसलिए ज़रूरी है कि आप रोज़ के कामों में दूसरों की हेल्प लेना स्टार्ट कर दें। इसके अलावा इस दौरान आपको चिड़चिड़ाहट या फिर मूड में उतार चढ़ाव भी आपको तंग करने लगता है। इसलिए इस समय आपके शरीर में होने वाले शारीरिक और मानसिक बदलावों को देखते हुए आपको कुछ सावधानियां बरतने की ज़रूरत होती है। सबसे पहली बात कि झुककर आप बिल्कुल ना चलें, क्योंकि आपका बढ़ा हुआ वजन और पेट आपको आगे की ओर खींच रहा है। कई बार आपको भी इच्छा होती होगी कि आप झुककर चलें, लेकिन ऐसा आप बिल्कुल ना करें। ऐसा करने से आपको और आपकी होने वाले बेबी को प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा आप हमेशा बाईं तरफ करवट करके ही लेटें, क्योंकि बाईं तरफ करवट करके लेटने से आपकी नींद भी जल्दी पूरी हो जाती है और आपके पेट में पल रहे बच्चे के लिए भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती। इसके अलावा कोई भी आप भारी सामान ना उठाएं या फिर सरकाएं। ऐसा करना आपकी pregnancy के लिए खतरनाक हो सकता है।
इसके अलावा pregnancy के इस टाइम पर आपको सीढ़ियाँ चढ़ने और उतरने से भी बचना चाहिए, पर अगर आपको चढ़ना ही है तो रेलिंग का सहारा लेकर धीरे-धीरे चढ़ें, क्योंकि ज़्यादा सीढ़ियाँ चढ़ने या फिर उतरने से आपको pregnancy में कॉम्प्लिकेशंस आ सकती हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी, तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अगर आपके पास कोई सवाल है तो आप comment बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। चलिए अब आपसे विदा लेती हूँ। अब आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।